कॉलर साफ नहीं होता है washing machine में, या फिर कोई और भी कपड़े हम धोते हैं तो वो भी अच्छे से साफ नहीं होता है, कहीं ना कहीं डिटर्जेंट रह जाता है या तो गंदगी वैसे ही रह जाती है। तो अगर ये सारी प्रॉब्लम आपके साथ है तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही काम का होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hello friends, मैं हूं कविता और आपके मेरे चैनल Kavita Gupta cooking tips में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि आपको washing machine में, Front Load Washing Machine में कॉलर कैसे साफ करना है और गंदे कपड़े हैं तो उसको कैसे साफ करना है। एक्चुअली इस वीडियो से रिलेटेड मैंने तीन वीडियो बनाए हैं, तो इसमें से ये एक वीडियो है, दो वीडियो और है तो वो भी आप इसके बाद जब मैं अपलोड करूंगी, या फिर अगर आप मेरा बहुत दिन बाद वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है कि मैंने अपलोड भी ऑलरेडी कर दिया हो, तो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो इस वीडियो में स्पेशली कवर करूंगी कि कॉलर आपको कैसे साफ करना है और कपड़ों को कैसे धोना है जिससे कि उसकी गंदगी अच्छे से निकल जाए और बहुत ज्यादा लाइनिंग भी कपड़ों में ना पड़े। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये है मेरा washing machine Bosch कंपनी का और 1200 आरपीएम है। यहाँ पे क्लियरली आप लोग देख सकते हैं 8 केजी की कैपेसिटी है। तो इस वीडियो में मैं सब कुछ कवर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इतने सारे कपड़े इकट्ठे करके रखे हैं। आप लोग कपड़े देख के घबराइए मत, इतने सारे कपड़े मैं इकट्ठे डाल के नहीं धोने वाली हूँ। इन सब कपड़ों को पहले कैटेगरीज वाइज डिवाइड करना है कि एक तरह के कपड़े एक साथ धुले, तो उससे क्या होता है ना कि धो धोने के बाद ना वॉशिंग की अच्छी परफॉर्मेंस रहती है, कपड़े बहुत अच्छे साफ होते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आपको समझाती हूँ कि मैं अब इन सारे कपड़ों के साथ करने क्या जा रही हूँ, उसके बाद मैं washing machine में डालूंगी। तो यहाँ पे इतने सारे कपड़े हैं, तो ये टी शर्ट है, तो टी शर्ट और मैं शर्ट का अलग एक कैटेगरी डिवाइड कर रही हूँ। तो देखिए टी शर्ट और शर्ट को आप इकट्ठे धो सकते हैं और वो भी कॉटन का है तो बहुत अच्छी बात है। तो देखिए यहाँ टी शर्ट था वो अलग कर दिया था, कुर्ती है तो इसको मैं अलग रख रही हूँ, ये पजामा है कुर्ती का, इसको भी अलग रख रही हूँ, एक और कुर्ती है इसको भी मैं अलग रख रही हूँ। अब यहाँ पे एक और टी शर्ट है, इसको टी शर्ट वाले में डाल दे रही हूँ। ऐसे ही करते करते देखिए ये जीन्स है, तो जीन्स को हम ना टी शर्ट के साथ में धोऊंगी ना ही कुर्ती के साथ, तो इसको मैं अलग से धोऊंगी। तो जीन्स, पैंट, हाफ पैंट ये सब है, तो इन सब का मैं अलग बना रही हूँ कैटेगरी। तो देखिए ये भी पैंट है तो इसको मैं जीन्स के साथ डाल दे रही हूँ। तो ऐसे करते करते मैंने यहाँ पे तीन कैटेगरी बना ली है, टी शर्ट का, जीन्स का जो कि थोड़े हार्ड कपड़ों में आता है पैंट और जीन्स, और एक कुर्तीज़ का अलग बना रही हूँ, क्योंकि कुर्ती कॉटन्स के होते हैं ना, कलर छोड़ने का भी डर रहता है, तो इसीलिए मैं कुर्तीज़ को कभी भी मेंस के वेयर के साथ नहीं वॉश करती हूँ, उसको अलग करती हूँ। तो यहाँ देखिए पजामा ये सब है, लोअर है, तो इन सबको मैंने पैंट में डाल दिया है और बाकी टी शर्ट शर्ट है तो उसको अलग कर दिया है।
तो यहाँ पे ये देखिए ये सारा टी शर्ट्स है। तो चलिए इसको काउंट कर लेते हैं कितने टी शर्ट्स हैं। तो एक शर्ट, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और एक ये ग्यारह, मतलब इलेवन क्वांटिटी यहाँ पे टी शर्ट्स का है। तो आज मैं इसी को वॉश करके दिखाऊंगी। अगर कॉटन में आप शर्ट सेक्शन में अगर कपड़े डालने हैं तो उसे आप ज़्यादा मत डालें, ज़्यादा से ज़्यादा आप तेरह कपड़े डाल सकते हैं, उससे ज़्यादा कपड़े ना डालें। बाकी जो पैंट एंड कुर्तीज़ है उसको वापस से मैं लॉन्ड्री बैग में डाल दे रही हूँ, जिससे कि इसे मैं कल वॉश करूंगी, इस पे वीडियो बनाऊंगी, तो वो आप लोग जब भी मैं इसके बाद अपलोड करूंगी ना तो उसको कैसे धोना है वो आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए इसको वापस से लॉन्ड्री बैग में डाल देते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको शर्ट्स दिखाती हूँ, उसके कॉलर दिखाती हूँ कि कितना गंदा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक सी लाइन लगी हुई है। तो ये सारा का सारा washing machine में बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगा। एक मेथड भी मैं बताऊंगी, अगर आपके washing machine में नहीं साफ़ हो रहा है तो आप उसको कैसे वॉश करेंगे। तो ये एक शर्ट है, इसका मैंने कॉलर आपको दिखा दिया है। दूसरे शर्ट का भी मैं कॉलर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना गंदा है, इसका तो पूरा नीचे ऊपर सब गंदा है। आपको इसे कैसे क्लीन करना है, थोड़ा भी दाग नहीं रहेगा। जब मैं धो के निकालूंगी ना तब आप देखिएगा कि कैसे कॉलर क्लीन हो जाता है। तो इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैं लास्ट तक कुछ ना कुछ टिप्स देती रहूँगी वॉशिंग के, तो वो भी आपको ध्यान में रखते हुए कपड़ों को धोना है। थोड़ी सी भी गलती से हो सकता है कपड़े साफ ना हो, तो प्लीज़ आप लोग इस बात का ध्यान रखें। तो चलिए सारे कपड़ों को washing machine में डाल देते हैं। यहाँ पे एक टी शर्ट है, इसको भी मैं दिखा दे रही हूँ। देखिए टी शर्ट का जो ये स्ट्रिप्स है इसको भी देखो पूरा ब्लैक हो गया है, तो ये भी पूरा वाइट हो जाएगा। तो ये भी मेंस वेयर है, तो इसे भी मैं washing machine में डाल दे रही हूँ। और इसको कैसे वॉश करना है, तो ऐसे करते करते सारे ही कपड़े मैं washing machine में डाल रही हूँ।
तो यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े डाल दिए हैं। तो काउंटिंग से मैंने बता दिया कि मैंने ग्यारह कपड़े डाले हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप दो कपड़े और डाल सकते हैं, अगर कोई कॉटन में टॉवल है तो वो भी डाल सकते हैं। तो जो लेवल आप देख रहे हैं कि आधा मेरा हुआ है। तो आ, कितने कपड़े डालने चाहिए वो आपके ड्रम पे डिपेंड करता है। जैसे मेरा यहाँ पे एट के जी का ड्रम है तो मैं इसके हाफ कपड़े डालूंगी कॉटन वाला, इससे ज़्यादा आपको नहीं डालना है। अगर आपको शिकायत है कि कॉलर नहीं साफ़ होता है तो आपको आधे ही कपड़े ड्रम का डाल के आपको वॉश करना है। आप देखिएगा कि आपके कॉलर बहुत अच्छे साफ़ होंगे। दूसरा आपका मेथड ये है कि आपका जो इससे ये कॉलर है, देख रहे हैं कॉलर कितना गंदा है, तो इस पर हमें एक काम करना है, आ, मैं करके दिखाती हूँ।
सेकंड मेथड में करना क्या है कि कॉलर को ऐसे रख देना है और ले लेना है डिटर्जेंट सोप, कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, और इसके ऊपर ऊपर
लगा देना है। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि कॉलर पे एक्चुअली होता है क्या है ना, बालों में हम तेल लगाते हैं तो ऑयल लगा रहता है कॉलर पे, तो जिससे कि जो गंदगी है वो चिपकी रह जाती है, निकल नहीं पाती है। तो अगर आप इस पर डिटर्जेंट सोप रगड़ देंगे तो आपका कॉलर बहुत अच्छा साफ होगा। नहीं तो आप इस पर थोड़ा सा डिटर्जेंट लिक्विड वाला washing machine में जो डालते हैं आप, वो भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। नहीं तो थोड़ा सा शैम्पू लेके भी आप इस पर लगा देंगे ना तो इसका जो कॉलर का ऑयल है वो हट जाएगा और उसके बाद फिर कॉलर की जो गंदगी है वो भी निकल जाएगी और कॉलर बहुत अच्छे से साफ होंगे। तो आपको ये दूसरा मेथड मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए इसको भी ऐसे ही डाल देते हैं। एक मैंने शर्ट में ऐसे लगा दिया है, बाकी दो शर्ट से मैं नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मुझे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मैं जिस तरीके से धोती हूँ उसी से कॉलर अच्छे साफ़ हो जाते हैं। तो वो रिज़ल्ट मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। तो चलिए, तो पहला आपको ध्यान देना है कि क्वांटिटी कम हो, दूसरा ध्यान देना है कि अगर बहुत ज़िद्दी दाग है जो नहीं छूट रहे हैं तो उस पर कुछ भी सोप या डिटर्जेंट या लिक्विड डिटर्जेंट है तो वो आप लगा दीजिए। तीसरे में आपको करना क्या है, पहले तो मैं washing machine ओपन कर लेती हूँ, ऑन कर लेती हूँ सॉरी। तो यहाँ से मैंने ऑन कर लिया है। अब मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगी, ये आपको दिख रहा है शर्ट्स का ऑप्शन, तो मैं इस शर्ट्स को सिलेक्ट करूंगी। अक्सर लोग यही गलती करते हैं कि वो मिक्स लोड कर देते हैं सारे कपड़ों को इकट्ठे डाल के, नहीं तो कॉटन में वॉश करते हैं। अगर क्वांटिटी ज़्यादा है, जैसे शर्ट्स का मेरे पास ग्यारह क्वांटिटी टी शर्ट शर्ट्स मिला के था, तो मैं अलग से शर्ट्स में धोऊंगी। हाँ, अगर दो शर्ट है और मिक्स कपड़े हैं तब आप कॉटन में वॉश करिए, मिक्स लोड में नहीं। मिक्स लोड में कभी कपड़े अच्छे साफ नहीं होते, वो मैंने देख लिया कितनी बार भी धो के। कॉटन में ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलता है। और अगर सिर्फ शर्ट्स अगर आप धोएंगे ना तो उसके लिए आप यहाँ पे शर्ट सेलेक्ट करिए। तो मैं यहाँ पे शर्ट सेलेक्ट कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए एक घंटा ले रहा है और टेम्परेचर यहाँ पे चालीस ले रहा है। इसके साथ आपको एक काम और करना है, यहाँ पे वाटर प्लस कर देना है, जिससे कि थोड़ा ज़्यादा पानी में कपड़े धुले, थोड़ा भी डिटर्जेंट ज़्यादा ना, उसमें डिटर्जेंट ना रहे। तो यहाँ पे जैसे आप वाटर प्लस करेंगे तो टाइम भी इंक्रीज हो जाएगा। तो टाइम को लेके प्लीज़ घबराने वाली बात नहीं है। बहुत लोग कहते हैं कि टाइम इंक्रीज हो जाता है, वो होता है इसलिए कि जैसे क्वांटिटी अगर ज़्यादा रहती है तो मशीन को लगता है कि अभी कपड़े ज़्यादा समय तक धोने हैं या अच्छे नहीं धुले हैं तो टाइम इंक्रीज कर देता है, कभी कभी टाइम डिक्रीज भी कर देता है। तो आप मेरी इन सब बातों का ध्यान दीजिए, टाइम पे बिल्कुल मत जाइए। मशीन जब भी धो के देगा आपको अच्छे कपड़े ही धो के देगा। आपको ये पछतावा नहीं होगा कि आपने इतना अच्छा स्मार्ट washing machine लिया है तो उससे कपड़े अच्छे नहीं वॉश हो रहे हैं।
तो यहाँ पे सेटिंग्स कर दिया है, कपड़े डाल दिए हैं। अब बारी आती है डिटर्जेंट डालने की। तो इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो भी चलिए मैं आपको बता देती हूँ। डिटर्जेंट में कोशिश करें कि लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ करें अगर Front Load Washing Machine आपके घर में है, क्योंकि लिक्विड, लिक्विड डिटर्जेंट पानी में बहुत जल्दी डिज़ोल्व हो जाता है। पाउडर डिटर्जेंट थोड़ा टाइम लगता है, ऊपर से वो चिपका ज़्यादा रहता है। तो कोशिश करें कि लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ करें। अगर इतना स्मार्ट washing machine यूज़ कर रहे हैं तो डिटर्जेंट भी थोड़ी अच्छी कंपनी का होना चाहिए, ऊपर से लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए। तो मैं यहाँ यूज़ करती हूँ सर्फ एक्सेल का मैट्रिक लिक्विड। अगर आपको यही लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहाँ से जाके अमेज़ोन से परचेस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने डिटर्जेंट डाल दिया है और मैं यहाँ पे थोड़ा सा इधर भी डालूंगी। यहाँ पे मैंने आ, दो टेबल स्पून यहाँ पे डिटर्जेंट डाला है और हाफ टेबल स्पून यहाँ पे डाला है। इधर इसीलिए हम डालते हैं क्योंकि बहुत गंदे कपड़े रहते हैं, तो थोड़ा सा इधर भी डाल देना चाहिए। और ये हमारा मेन कंपार्टमेंट है तो यहाँ पे तो हमें डालना ही है। डिटर्जेंट भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है क्योंकि इस washing machine में कम डिटर्जेंट में बहुत अच्छे कपड़े साफ़ करता है। तो डिटर्जेंट आप लोगों ने देख लिया है कितना मैंने डाला है। तो देखिए यहाँ पे डिटर्जेंट डाल दिया है, सेटिंग्स भी हो गया है। बस अब washing machine को हमें स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ से मैंने स्टार्ट कर दिया है। अब पूरा एक घंटे का वीडियो मैं नहीं बनाऊंगी आ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। तो बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा मैं दिखाते हुए लास्ट में अब फाइनल रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरी washing machine में जो कॉलर है वो कैसा साफ़ हुआ है। आप लोग भी इस मेथड से साफ़ करिए, बिल्कुल भी आप लोग को शिकायत नहीं होगी। पानी, डिटर्जेंट और कपड़े तीनों में आपस में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गए हैं, ये देखिए। और अभी ये देखिए टाइम इतना बचा है। बीच बीच में मैं छोटा छोटा ही क्लिप बना के आपको दिखाऊंगी, पूरा नहीं दिखाऊंगी, जिससे कि आपको बस थोड़ा सा आइडिया लग जाए और धोने का तरीका पता चल जाए। यहाँ पे कपड़े अब रिंस हो रहे हैं, ये देखिए। अब यहाँ पे स्पिन हो रहा है, लास्ट प्रोसेस बचा है जिसमें कि अभी सिर्फ नौ मिनट बचे हैं। कंप्लीट हो गया है। एक्चुअली यहाँ पे अभी डोर अनलॉक नहीं हुआ है, उसका आवाज़ नहीं आया क्योंकि यहाँ पे मैंने चाइल्ड लॉक किया हुआ है। जैसे मेरा बेबी है तो मुझे यहाँ पे चाइल्ड लॉक करके रखना पड़ता है कि सेटिंग्स वो कहीं ख़राब ना कर दे। देखिए चाइल्ड लॉक मैंने रिमूव किया तो यहाँ पे डोर अनलॉक का आवाज़ आ गया है, तो डोर यहाँ पे ओपन हो गया है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को ओपन करके दिखाती हूँ। सबसे पहले तो ये रैपर देख लेते हैं कैसा आया हुआ है। आ, लग रहा है ये किसी पॉकेट वॉकेट में था, मैंने ध्यान नहीं दिया था। तो देखिए ये साइड में आ गया था। तो चलिए अब मैं कपड़े निकाल के आप लोगों को दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ये कपड़े हैं, कपड़े कितने सूख गए हैं, मतलब आधा से एक घंटे में ये कपड़े सूख जाएंगे। आ, मैं सब निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कॉलर, कितना अच्छे से कॉलर साफ हो गया है, बिल्कुल भी गंदगी नहीं है। पहले यहाँ पे एक लाइन सी थी गंदगी की, बट अब वो बिल्कुल भी नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे। अभी मैं क्लोज से भी दिखाऊंगी, पहले कपड़े आप लोगों को निकाल के मैं दिखा दे रही हूँ। ये टी शर्ट ये भी बहुत अच्छे साफ हो गया है। ये वाइट मैंने आप लोगों को दिखाया था, तो यहाँ पे ये भी आप देख सकते हैं। ये देखिए पूरा का पूरा वाइट हो गया है, थोड़ी भी इसमें शिकायत नहीं है कि यहाँ पे गंदगी है। चलिए एक और कॉलर देख लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से साफ हुआ है। तो इस मेथड से आप लोग भी क्लीन करिए, बहुत अच्छे से कपड़े क्लीन होंगे, बिल्कुल भी शिकायत नहीं आएगी। और देखिए मैंने कम कपड़े डाले थे ना, तो कपड़ों में उतनी लाइनिंग भी नहीं है। ये देखिए इसको मुझे आयरन करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये देखिए ये गंदगी नहीं है, मैं क्लोज से दिखाती हूँ। ये रेशे हैं जो निकले हुए हैं, ये गंदगी नहीं है। ये देखिए, ये देखिए ये रेशे हैं, दूर से देखने में लग रहा होगा कि गंदगी है, बट ये रेशे हैं। ये देखिए बिल्कुल भी गंदगी नहीं है। तो कपड़े बहुत अच्छे से सबके सब साफ हो गए हैं। बस अब हमें, मैं जा रही हूँ बाहर डालने। और भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वीडियो बना के तुरंत अपलोड कर दूंगी। और जो मैंने अभी पैंट का अलग सेक्शन रखा है और कुर्तीज़ का अलग रखा है, तो उसे भी मैं कल वॉश करूंगी, उसकी वीडियोस बनाऊंगी। तो वो वीडियो भी इस वीडियो के बाद मैं अपलोड करूंगी, वो आप उसे ज़रूर देखिएगा। उसमें भी कुछ नए टिप्स मैं दूंगी कि अगर आपको पैंट और वो सब धोने हैं तो कैसे धोने हैं। वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस बनाती रहती हूँ, हो सकता है कोई वीडियो आपके काम आ जाए। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।